स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। इस पॉडकास्ट का ये Part 1 है, पार्ट 2 एम्बर हर्ड पे है और वो क्यों है उसके लिए आपको Part 1 सुनना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कुछ टाइम पहले आप लोगों को याद होगा मैंने एक पॉडकास्ट बनाई थी जिसमें मैंने मैडम से कुछ सवाल पूछे थे। उसमें से एक सवाल ये भी था कि मैडम आप कहती हैं कि एक औरत के लिए उसकी लाइफ में सब कुछ उसका पति और बच्चा होता है, ये आपके शब्द थे, राइट? तो अगर ऐसा सच में था तो ये वैल्यूज़, ये सारी चीज़ें जिसमें आपने कहा था हाँ हाँ मेरा पति ऐसा है, हाँ हाँ मेरा पति वैसा है, पर जैसा भी है मेरा पति मेरा देवता है, तो आपने फर्स्ट हस्बैंड के लिए सब कुछ इम्प्लीमेंट नहीं किया था? उस टाइम पे ये बातें आपको याद नहीं आई थी? तो मुझे उस टाइम पे एक डीएम आया था। डीएम बिल्कुल ऐसा जैसे खुद मैडम ने या मैडम के किसी you know प्यारे ने किया हो। Now one more thing, हो सकता है किसी फ़ैन ने किया हो, बट आप शब्द पढ़िएगा, आपको लगेगा ऐसा ही कि जैसे मैडम के ही किसी रिलेटिव ने किया है या खुद ही वो हैं। देखिए इसमें लिखा क्या हुआ है, पहले तो मैं बता दूं आप सबको कि 26 मार्च को आया था रात को तकरीबन 9:55 पे। तो इसमें ये लिखती हैं कि it seems that you are really biased that you have not seen anyone close to you in a bad marriage. यानी इनके हिसाब से मैंने अपने परिवार में कभी भी ऐसी शादी नहीं देखी जिसमें you know दो लोग सेपरेट हो गए हों या फिर एक शादी टूट गई हो। यही नहीं, बड़ी कॉन्फिडेंटली ये लिखती हैं कि please stop thinking that if her ex husband is not saying anything against her in media then he is a nice person, maybe he has nothing to say against her. बहुत अच्छी बात आपने बोली। आप चाहती हैं कि मैं उनके एक्स को अच्छा ना मानूं और ये मानूं कि वो उसके पास कुछ बुरा कहने के लिए नहीं है। आपको पता है कि बुरे इंसान होते कैसे हैं। अगर ये आदमी अच्छा ना होता तो एक मिनट ना लगाता अपनी एक्स वाइफ को नेम और शेम करने में। बड़ी अजीब बात है कि उसने तो आज तक कुछ नहीं कहा, बट आपकी जो मैडम है वो लगातार, उन्होंने कोई मौका नहीं छोड़ा टिल बिग टॉस ये बातें करने का कि उनका जो एक्स हस्बैंड था वो कितना बुरा था, ऐसा था वैसा था। कपड़े पहनने में, डांस रियलिटी शो तक में बोला, कपड़े पहनने में जो भी उन्होंने स्टार्टिंग में एक स्किट किया था, अरे कपड़े पहनने में अगर ना नुकर करता तो आपकी मैडम आज अनारकलियों में है। वो एक टाइम पे लिटरली स्कर्ट्स में, ड्रेसेस में थी, जैसे ड्रेस करना चाहती थी वैसे करती थी। अभी भी हो सकता है जी उनका मन करता हो इस तरीके से ड्रेसिंग करना, जिसको देख के अक्सर लोग कहते हैं कि हो क्या गया है, ये एक एक्टर है, ये एक सक्सेसफुल वुमेन है, लगता ही नहीं है। जो कि अक्सर उस दिन भी वीडियो आया था
जब वो बैठ के उबासियां ली जा रही हैं और फिर आईज क्लियर कर रही हैं, तो।
कि लगातार आप, आप पब्लिक फिगर हो, अपने आप को प्रेजेंट करने का तरीका होता है। और ऑन the other hand ये जो आपका आज वाला शौहर है, ये I guess कोई आपकी पजामा पार्टी में आप आई थी, बहुत पहले की बात है, किसी ने मुझे वीडियो सेंड किया था, तो उसमें इसने आपको सरेआम सबके सामने कहा था कि ये क्या पहन के आई हुई, क्या ड्रेस पहन के आ गई, नीचे का पहनना भूल गई क्या।
ऐसे कौन कहता है? सो दिखता है कि आप जिन वैल्यूज़ के पीछे भाग रही थी, वो वैल्यूज़ तो आपके शौहर में कूट कूट के भरी हुई हैं, है ना? आपका एक्स हस्बैंड तो इतना बुरा था कि वो एक शब्द नहीं बोला। अरे बुरे लोग मैनिपुलेटिव होते हैं, बुरे लोग नार्सिसिस्ट होते हैं, बुरे लोग अक्सर ऐसे होते हैं कि वो अपने डिसीज़न दूसरे पे थोपते हैं और अगर वो ना हो सके तो फिर दुनिया में उसको बदनाम करते हैं। वैसे होते हैं बुरे लोग। ऐसे नहीं होते कि आज आप जितना कुछ कह गई उसके लिए अभी भी आपने नहीं छोड़ा उस आदमी को, जो इतने सालों बाद एक चैन की लाइफ बिताने ही लगा था कि आपका एक नेगेटिविटी ना फैलाओ वाला वीडियो आ गया और उसमें आपने वही फ़ेज़ वाली बात करनी शुरू कर दी। देखिए, अगर आपकी लाइफ में बुरे फेजेस रहे हैं we are really sorry for that पर इसका मतलब ये नहीं है कि एक बात जो ख़त्म हो चुकी है सालों तक, आप उसको उठा के उस इंसान की लाइफ में वापस से नेगेटिविटी फैलाएँ, जो इंसान आपके बारे में बात भी नहीं करता। क्योंकि अगर आपके हिसाब से वो अच्छा नहीं है तो आपने भी उस रिलेशनशिप को आगे रखने के लिए क्या करा? सॉरी टू से बट जो कि काम उसके भाई ने आपको दिलाया था, उस काम को करने के लिए जब आप बाहर निकली तो आप अपने को एक्टर के साथ एक रिलेशनशिप में पड़ गई। वाइल बीइंग मैरिड हाँ मैं समझ सकती हूँ कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे होंगे आपकी मैरिटल लाइफ में बट जैसे कि आप आज कर रहे हो ना, आपको तब करना था। बिकॉज़ अभी क्या है the tables have turned and again sorry to say but that is the harsh reality of life karma is the worst thing and I really wish and hope कि आपको ना मिले बिकॉज़ आपने इस परिवार के लिए कुछ ज़्यादा ही किया है। अब आपको वो सब कुछ वापस मिलेगा तो आप कैसे सहोगे? क्योंकि करने में तो आसान होता है कि दूसरे के साथ हम जैसा चाहे कर लें, पर अपनी पे आती है तो वही सेम ट्रीटमेंट हम अपने साथ सह नहीं पाते। यही नहीं, इस डीएम में ये भी लिखा हुआ था कि कितनी भी हम फेमिनिज्म की बात कर लें, फिर भी हर रिलेशनशिप में नब्बे परसेंट आदमी ही गलत होते हैं। ये थिंकिंग भी गलत है। आप जनरलाइज कैसे कर रहे हो इस बात को? अरे किसी रिलेशनशिप में आदमी गलत हो सकता है, किसी में औरत गलत हो सकती है, किसी में दोनों ही म्यूचुअली डिसाइड कर सकते हैं कि नहीं भैया, हमारा जो इक्वेशन है, हमारा जो एक रैपो है, वो सही नहीं बन रहा है, एक कॉर्डियल रिलेशनशिप नहीं है ये, हम साथ लंबे टाइम तक नहीं चल सकते और आप लोग पीसफुली भी तो सेपरेट हो सकते हो। ज़रूरी है एक दूसरे पे लांछन लगाना और ये चीज़ कहना बिकॉज़ यहाँ पे मैडम आपकी मेन सब्जेक्ट है, जिसकी तरफ़ आप बायस्ड हैं तो आप क्लियरली दूसरे बंदे को शेड करने के लिए पूरे के पूरे एक जेंडर को आप मलाइन कर रहे हो, उसी को साइड लगा रहे हो कि नहीं। Every husband is wrong and ninety percent of the relationships are mostly broken because of men अब बात करते हैं थोड़ी एम्बर हर्ड की। तो इस वीडियो के सेकंड पार्ट में आपको एम्बर हर्ड का पूरा केस डिस्कस होता हुआ मिलेगा और कैसे एम्बर हर्ड ने भी इसी तरीके से जैसा कि इस मैसेज में लिखा हुआ है कि हमेशा हस्बैंड की गलती होती है, इसी पॉइंट को यूज़ करके कैसे एक पूरा केस मैनिपुलेट करने की कोशिश करी थी, वो मैंने डिस्कस करा है टुवर्ड्स द एंड. उसमें मैडम के बारे में भी मैंने कुछ बातें करी हैं, तो जाके वो वीडियो, वो पॉडकास्ट सुनिएगा ज़रूर। आज के लिए इतना ही। दूसरे वीडियो का लिंक आपको पिन कमेंट में कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। That'll be all. Thank you so much for watching. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chai podcast.